इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। जिनके दिल में स्टेंटिंग हुई है। ये ऐसे लोगों में स्टेंट में एक और दिल का दौरा, स्ट्रोक या रक्त के ठक्के बनने जैसी गंभीर हृदय संबंधी समस्याओं को रोकने में मदद करता है। आपका डॉक्टर इस दवा के साथ इस पिरिन, एक अन्या एंटि प्लेटलेट दवा भी लिखेगा। टिकली 90 टेबलेट भूजन के साथ या बिना भूजन की ये लिया जा सकता है और प्रतीक दिन एक ही समय पर नियमित रूप से लिया जाना चाहिए। आपको अच्छा महसूस होने पर भी इसे लेते रहना महत्वपूर्ण है। यदि आ अपने आपको कारते या घाल करते हैं तो रक्तस्राव को रुखने में सामाने से अधिक समय लग सकता है। रक्तस्राव के ऐसे एपिसोड आमतोर पर हलके होते हैं और अपने आप ठीक हो जाते हैं। कुछ लोगों को इस दवा को लेने के बाद हलकी सांस फूलने की समस्या हो सकती है हाला कि यह आमतोर पर निरंतर उपचार के साथ अपने आप ठीक हो जाता है अपने डॉक्टर को बताए कि क्या रखतस्राव बना रहता है या यदि सांस फूलना खराब हो जाता है या दूर नहीं होता है टिकली 90 टेबलेट कुछ लोगों के लिए उप्योक नहीं ह अगर आपको शरीर में कहीं से भी ब्लीडिंग हो रही हो जैसे पेट में अलसा या दिमाग में ब्लीडिंग हो तो इसे न ले यह जिगर की बीमारियों वाले लोगों के लिए भी अनुशनसित नहीं है दवा का उप्योग करने से पहले अगर आपको ऐसी कोई समस्या है तो अपने डॉक्टर को सूचित करें वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद